मस्टार द memang नमस्कार दुस्तों मैं हूं जए वीर है और आप देख رहे है हिनकयम का YouTube चैनल इस वीडिए में कंपेर करेंगे 20 Watt और 30 वार्ट की फाइबर-ION सबीट के साथ हम देखेंगे कि दोनों मशीन कितना बड़े area mark कर सकती है दोनों मशीन की speed में क्या difference है, तागि आप दोनों मशीन, अगर आप मशीन खरीदने का प्लान बना रहे हैं, या मशीन को यूज करने का प्लान बना रहे हैं, तो आप अच्छे से decision ले सकें, स Auch अब को देखंगे तो पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ इस वीडियो में आफ आफ 40-4 के अरिया मार्क करेंगे दोनों मशिन से 46िंच बयुट एरिया के मांक करेंगे और हम मेंगे प्ल्राइब कि था में कि इस वाट के मश्इन तक सकती है सहलर इंतिन वड़ एरिया तक मार्क कर सकती हैं तो दोस्तो more पर 10 ढंब तक्तल सब्वार्कों करता है और यक् समान चाहरा की साइज पहले 20 शेथे नजल मुंञ न थे सब्वरें अधिस्ट करें लिए तरोगी सब्दूसेंगे 1जैर सब्सेच स्क्री फैर्व फूक कर लिया था झांत तो यह बीश वाट का रजल्ट है अब हम सेम पीश पीश वाट पर मार्ग करेंगे और देखते हैं रजल्ट कैसा आता है तो आप देख सकते हैं तीस वाट की मार्किंग बीस वाट की बज़ाए ज्यादा ब्राइट है जो जो इफेक्ट है वो ज्यादा ब्राइट है और हम देखते हैं मार्किंग गाड़ी आती है के नहीं आती है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो तीस वाट की मारकिंग है वह बीश वाट से ज्यादा डीप है यानि उसका कलर ज्यादा डार्क है तो अब स्पीड बढ़ाके देखेंगे तीस वाट की और 20 वाट की मशीन सेम एफेक्ट ला सकती है तुम 30W की स्पीड 50% बढ़ा देंगे यानि 500 से 7500 करेंगे और फिर कंपेर करेंगे इन तीनों को आपस में तो हम स्पीड कर रहे हैं 500 के बज़ाए 750 और अब हम सेम पैटर्न को मार्क करेंगे उसके नीच है तो दोस्ताब अब देख सकते हैं जो 30W की मार्किंग डेड़ गुना स्पीड पर आई है तो वो मेरी 20W की मार्किंग के बराबर आई है तो इससे हम समझ सकते हैं कि जो 30W की मशीन है वो 20W से डेड़ गुना फास्ट है अब हम एरिया बढ़ा करके देखेंगे हमने चार इंच का लेंच लगाए अब हम दोनों मशीन पर 6 इंच का लेंच लगाएंगे और फिर देखेंगे कि क्या मार्किंग एफेक्ट आता है क्या 20W की मशीन 6 इंच मार्क कर सकती है और 30W की मशीन क्या 6 इंच मार्क कर सकती है तो अब 6 इंच की बार है 20W में हमने समझा कि जो 30W की मशीन है वो 4 इंच बढ़ चार इंच के एरिया में 20W की मशीन से डेड़ गुना फास्ट मार्क करके सेम एफेक्ट ला सकती है और अग सेम स्पीड पे उसकी मार्किंग ज्यादा डार होगी तो दोस्तों हमने फोकस सेट कर लिया है और हमने लगबग 6 इंच चोड़ाई का टेक्स्ट लिया है अब हम इसको पहले 20W पे मार्क करके देखते हैं कि 20W की मशीन 6 इंच के लेंस के साथ सही से काम करती है कि नहीं करती है तो अब देख सकते हैं मार्किंग काफी हलकी हो गई है और जो इसका इफेक्ट है वो इतना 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 डीप नहीं है फिर भी हमें इसको अपनी दूसरी वाली मशीन के साथ यानि 30W की मशीन के साथ तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत हलकी மार्किंग होगी है मतललत अकर हम 20W की मशीन से मैं पर मार्क कर रहे हैं तो मेरी मार्किंग बहुत ही हलकी हो गई ऐस कर रहे हैं तो यह ओली मशीन आपको काम दे सकती है जब आपका साइज लगवत 6 इंच तक है लेकिन यह चा तो दोस्तों अब हम सेम टेक्स्स सेम परामिटर के साथ 30 वाट की मशीन पस्कार कर रहे है आप दीछ सकते हैं जो 308 की मारकिंगल आखी दीप है ब्राइट है और उस पे अच्छा रिजल्ट आ रहा है अच्छा इफेक्ट आ रहा है हम उसकी आवाज भी सुन सकते हैं मारकिंग की जो आवाज हो रही है तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो 30 वart पर इफेक्ट आया है वह नौर्मल ही इफेक्ट आया मतलब कि 30 वाट की मशीन को आजानी से चेंट बाइ चेंच के एरिया पर मारक करने के लिए यूज कर सकते हैं और जो यह 30 watt पे इफेक्ट आया है वो मेरे 20 watt चार इंच भाइच पे एफेक्ट आया था सेम ही एफेक्ट यह मतलब मतलब कि मेरी 30 watt की मशीन है वह थे इन्च भाइच फ्रीन इंच में प्रफिले सीजवी काम करती आप दोस्तों हमने देखा कि जो अपनी 20 Watt की मशीन है वो 6 इन्च दे एक्षा एफेक्त नहीं लाती है अब हम 30 Watt की मशीन को देखेंगे कि 8 इन्च गारी मारकिंग जाधा डीप जादा गहरी मारकिंग ये डीप एन्ग्रेविंग इससे नहीं कर सकते है तो हम देखेंगे कि 30 watt की मशीन का क्या हाल होता है जब हम इसमें 8 inch by 8 inch का लेंस लगाते हैं तो किये 20 watt की 6 inch by 6 inch मशीन जैसा ही रजल्ट देती है यह उससे अच्छा रजल्ट देती है तो यह देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि 30 watt की मार्किंग मशीन कितना बड़ा अरिया मार्क कर सकती है तो हम लेंस चेंज करेंगे हम 1.500 की बजाए 200 बाइ 200 का लेंस यूज करेंगे हो दूस्त हमने दोसफों जाए 200 का लेंस अब सैम ऌंअ सपीड पर और सेम फुल प्रक्रवर पर मार्क करेंगे कि 8 ho कैसी मार्क करती है तो दोस्तों मार करके देख रहें की मशीन कैसा माक करती है 8 भाय8 इंच वाल अरिया में तो आप देख सकते हैं कि इसकी मार्किंग काफी हलकी हो गई है और यह रिजल्ट वैसा है जैसा कि मेरी 20 वाट की मशीन चेंच भाई छेंच में दे रही थी तो दोस्तों इस वीडियो मैंने सीखा कि जो मेरी 20 वाट की फाइबर लेजर मार्किंग मशीन है वो चार इंच भाई चार इंच के एरिया के लिए बिल्कुल परफेक्ट है अगर उससे आपको बड़ी और हल्की मार्किंग करनी है तो आप इसको छेंच भाई छेंच वाले ए उससे बड़े एरिया में यह मार्क नहीं कर पाएगी वहीं हमने देखा कि जो 308 की मशीन है वो मेरे 4 इंच भाई 4 इंच में बहुत अच्छे से एंग्रेविंग करती है लेकिन 8 इंच भाई 8 इंच में उसके एंग्रेविंग बहुत हलकी हो जाती है तो हम इसे समझ सकते है हैं कि अगर हमें 6 इंच भाई 6 इंच तक कवर के रिया है तो हमें 30 वाट की मशीन पर जाना चाहिए वहीं अगर मैं बर्दनों पर हल्की फुलकी एंग्रेविंग कर रहा हूं तो भी मैं 30 वाट की मशीन ले सकता हूं 8 इंच भाई 8 इंच के लिए जो कि मेरी थाली जैसे ब बड़ा मार्किंग एरिया जो चार इंच से बड़ा है और चेंच से छोटा है तो आप 308 की मशीन में जा सकते हैं वहीं अगर आप नोन मैटल पर मार्क कर रहे हैं तो बीस वाट की मशीन लगबग तीन सो भाई तीन सो इम्म बाई 300 मम तक के अरिया पर भी अच्छे से मार् करती है और कौन-कौन सी अप्लिकेशन में यूसफूल है वहीं थीस वाट की मशीन के बारे में भी बताया तो दोस्तों आशा है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी काम की लगी होगी हम आगे भी अलग-अलग तरहें की मशीने अलग अलग तर झालग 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